नमस्कार आदाब मेरा नामे मुहमद नसीम खान और आप देख रहे हैं बॉलिवूड हेल्प लाइंड कभी आर कभी पार लागा तीरे नजर जिस शक्सियत पे ये गाना पिक्चराइज हुआ और जिस शक्सियत ने मदर इंडिया ऐसे फिल्म की सी आईडी ऐसे फिल्म का हिस रही प्यासा का हिसा रही मैं बात कर रहा हूं जेबुनिसा और फकुमकुम की आज उनका इंतकाल हो गया च्छेशे साल उनकी उमर थी और एक उमर का भी दखल होता है और काफी वक्से बीमार चल रही थी नावेज जाफरी ने टुटर के माद्यम से लोगों बताया कि कुम का इंतकाल हो गया है जेबुनिसा का इंतकाल हो गया है यह वो शक्सियत है जिन्होंने में लगता है की फिल्म इंडस्ट्री को एक नए आयाम दिये एक नए नजरिया दिया यह वो शक्सियत है जब मैं जेबुनिसा कुमकुम की बात करता हूं जिन्होंने सिर्फ एक गाने को करके अपनी मकबूलियत हासिल करी अपना माकाम बनाया यह बहुत मशूर किस्सा है कि गुरुदत साथ उस गाने में आर पार लगा तीरे नजर उस गाने के लिए किसी को किसी मेल को डूंड़ मेल को ले रहे थे जगदीब को फिर उने लगा कि नहीं यह मुनासिब नहीं हो और उनका इस तरह से जाना दुख की बात है बहुत तकलीफ की बात है और उससे तकलीफ की बात यह है कि जब इस तरह से कोई आर्टिस दुनिया को छोड़ के जाता है गिने चुने लोग जो सोचल मीडिया के माध्यम से इस बात की इंफोमिशन भी देते हैं और अपना गम रिशीकपूर साहब बहुत याद आती। भगवान उनकी आप मैं को शांती दे जहां भी हो। रिशीकपूर साहब एक ऐसे शक्स थे शायद वही लोगों को डाट देते थे और ऐसास दिला देते थे कि आज ये गया है कल हमारा नंबर होगा। यहां कुमकुम के केस में तो कुछ ऐसा है कि लोगों को पता ही नहीं हो रहती गाएं। हिंदी फिलम इंडस्टी के लोगों को कितना फरक पड़ा है उस बात का मुझे अफसोस है। वैसे सदी के महानाय कमिता बच्चन हों, अमिर खान हों, अक्षे कुमार हों, सल्मान साब हों। बहुत से बड़े दिगज लोग हैं और कुछ परिवारवात का जंडा लेके जो दोड़ रहे हैं आजकल वो भी बहुत लोग हैं। लेकिन किसी को इतनी बड़ी एक्ट्रस इतनी बड़ी अदाकारा जाने की खबर भी नहीं है कि कुछ ना करके शोशल मिडिया पर दो लाइने तो लिखी जा सकती है। यह इंसानियत का तकाजा भी है जिस इंडस्ट्री का आप हिस्सा हैं वो भी आपसे यही कहती है कि प्यार बाटी है। कुम कुम एक बहतरी एक्ट्रस थी और उन्होंने अपने वक्त में जो नाम कमाया वह बहुत काबिले तारीफ है। और सिर्फ इतना ही नहीं मुझे लगता है कि यकीनन ये एक बहुत बड़ा सच है कि कुम कुम ऐसी अदाकारा थी जिन्होंने भोचपुरी फिल्मों का को जनम दिया। पहली फिल्म उन्होंने भोचपुरी फिल्म की, 1963 में और उसके बाद भोचपुरी फिल्मों का बनना या निर्मान चालू हुआ। मुझे ये कहना गलत नहीं होगा कि भोचपुरी फिल्मों की भिश्पितामा कुम कुम को ही कहा जाए। आज वो सपोर्डे खाक करी जाएंगी, कहा करी जाएंगी, कैसे करी जाएंगी हमें पता नहीं। लेकिन कुम कुम अपने भेधरी नभीने के लिए, अपनी आखों के लिए, अपनी खुबसूरती के लिए जानी जाती रहेंगी। और शायद कुम-कुम ना होती तो Mother India भी नहीं होती उसकी वज़े यही है अगर लाला की बेटी का जो किरदार उन्होंने जो नटखट किरदार जीया है मुझे नहीं लगता कोई जी सकता है और वो ऐसा किरदार जो बिर्जू जैसे किरदार को गुसे में ला दे आपे से बाह बादे हमेशा हमारे दिलों में जहन में जिन्दा रहेंगी अल्ला हाफिस